हेलो फ्रेंड्स, आज है 19 नवंबर और हम डिस्कस करेंगे आने वाले वीक में सिल्वर में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। हम डिस्कस करेंगे सिल्वर मेगा के बारे में, जो कि 5 दिसंबर का कॉन्ट्रैक्ट है। सिल्वर मेगा की एनालिसिस को देख के आप यहाँ पर सिल्वर माइक्रो और मिनी में भी ट्रेड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो देखते होंगे तो आपको पता होगा अभी तक के जो भी हम आपको एनालिसिस बताते आए हैं वो बिल्कुल सही हुई है। अब हम डिस्कस करेंगे कि आने वाले वीक में सिल्वर कहाँ तक जा सकता है, क्या रेजिस्टेंस रह सकते हैं और क्या सपोर्ट रह सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कि क्या सपोर्ट यहाँ पर रह सकता है। तो पहला सपोर्ट यहाँ पे निकल के आ रहा है seventy two thousand and five hundred पर। सेकंड सपोर्ट यहाँ पे निकल के आ रहा है seventy one thousand and four hundred पर। और जो लास्ट फाइनल सपोर्ट है वो सेवेंटी थाउजेंड का रहने वाला है, जो कि अभी तक के हम आपको बताते हुए आए हैं। रेजिस्टेंस की बात करें तो पहला रेजिस्टेंस यहाँ पे निकल के आ रहा है seventy four thousand, second resistance यहाँ पे रहने वाला है सेवेंटी फाइव थाउजेंड और फर्दर अगर यहाँ से ऊपर जाता है तो यहाँ पर आपको फिर सेवेंटी एट थाउजेंड तक मूवमेंट देखने को मिल सकती है। तो थर्ड रेजिस्टेंस यही रहने वाला है। और फ्रेंड्स, आप सीखना चाहते हैं कि किस प्रकार से सिल्वर में एनालिसिस की जाती है, चार्ट आप सीखना चाहते हैं किस प्रकार से यहाँ पर टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की जाती है, तो आप नीचे दिए गए नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम फ्री में आपको लाइव मार्केट में सपोर्ट भी प्रोवाइड करते हैं, साथ में फ्री में आपको ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करते हैं। और अगर आप डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने डीमेट अकाउंट का लिंक दे दिया है, वहाँ से आप डीमेट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे हमारा हौसला बढ़ता है और आगे भी हम आपको फिर बैंक निफ्टी और निफ्टी के बारे में भी एनालिसिस प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। Thanks for watching the video.